Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग क्या देखेंगे, जो हमारे EVS का Practice set है उसको देखेंगे, ठीक है। आप लोग जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दिया करिए, चैनल को क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। तो जो हमारे क्या UPTET, और हाँ आप लोग ये भी याद रखिएगा जो तेईस तारीख को हमारा जो है क्या है, तेईस मार्च को हमारा क्या है, एक धरना है, ठीक है। तेईस मार्च को जो कहाँ पे है, लखनऊ में है। सब आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो शिक्षक भर्ती के लिए हम लोग वहाँ पे जुटिए और हम लोग क्या करेंगे, वहाँ पे आंदोलन किया जाएगा, ठीक है। तो आइए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप लोग वहाँ पे जाइए, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक जड़ का उदाहरण है, बताइए। कौन सा जो है द्वितीयक जड़ का उदाहरण है, बताइए। कौन है? घास है, मक्का है, गेहूं है या नीम है? जो हमारी घास होती है, जो आप लोग गांव में देखते होंगे घास है, जो घास होती है हमारी वो क्या होती है, द्वितीयक जड़ का क्या होती है, द्वितीयक जड़ होती है, ठीक है। द्वितीयक जड़ का एग्जाम्पल क्या होती है हमारी, घास होती है। इसका ए पार्ट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बाकी हमारे जो मक्का हो गया, ठीक है, मक्का, मक्का, गेहूं, ठीक है, गेहूं और गेहूं और नीम के जो पेड़ हो गए, ये क्या है, प्राथमिक, प्राथमिक क्या है, प्राथमिक जड़ के एग्जाम्पल है, ठीक। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे एक सौ सत्ताईस, एक सौ एक सौ बाईस बताइए। क्वेश्चन नंबर एक सौ बाईस, कांस्य मतलब ब्रांज दो मिश्र धातुओं से मिलकर बनता है, एक कौन कौन सी है बताइए। जो हमारा कांसा होता है जिसको बोलते हैं कांसा, ठीक है, क्या बोलते हैं, कांस्य, कांस्य या कांसा, ये हमारा किससे मिलकर बनता है, कॉपर और किससे, टिन से, एसएन से, कॉपर प्लस एसएन से मिलकर के हमारा क्या बनता है, क्या बनता है, कांसा बनता है। दो मिश्र धातुओं से मिलकर क्या बनता है, कांसा बनता है, जिसमें तांबा क्या होता है, नब्बे परसेंट होता है, नब्बे परसेंट इसकी मात्रा कितनी होती है, नब्बे प्रतिशत होती है, इसकी मात्रा कितनी होती है, दस परसेंट होती है, कितनी होती है, दस प्रतिशत। ये भी याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। इसमें किसकी नब्बे होती है, किसकी दस होती है, ये भी याद रखिएगा। तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा, कॉपर और क्या आएगा, कॉपर और टिन। तो कॉपर हमारा इसमें कौन सा दिया बताइए, जिसको बोलते हैं कॉपर को हम लोग क्या बोलते हैं, तांबा बोलते हैं, क्या बोलते हैं, तांबा, तांबा प्लस टिन से मिलके बनाया था। इसका भी बी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। आ जाइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर आप एक सौ तेईस बता दीजिए, क्वेश्चन नंबर तेईस। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप लोगों को इसी तरह की वीडियो चाहिए तो Indresh GS Classes को क्या करेंगे आप लोग, सब्सक्राइब भी कर लेंगे। जो हमारा नींबू होता है, नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्यों बताइए। जो नींबू होता है वह साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्यों? क्योंकि क्या होता है, नमकीन पानी का घनत्व जो होता है, जो हमारा नमकीन वाला पानी होता है, नमकीन, नमकीन वाला पानी जो होता है, पानी, नमकीन वाला पानी का घनत्व जो होगा, घनत्व, नमकीन वाले पानी का जो घनत्व होगा वह साधारण पानी वाले से, जो हमारा नमकीन वाले पानी का घनत्व जो होगा वह साधारण पानी जो होगा, साधारण, साधारण पानी पानी के घनत्व घनत्व से ज़्यादा होगा। क्या होगा? ज़्यादा होगा। नींबू का घनत्व नमकीन पानी से अधिक होगा, ये तो बिल्कुल गलत है, ये भी गलत है। नींबू का घनत्व नमकीन पानी से ये भी गलत है, ठीक। तो आ जाइए तीसरा ऑप्शन देखिए, कर नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक है, तो ये हमारा क्या जाएगा, थर्ड पार्ट हमारा क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो वीडियो को आप शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, अपना प्यार सपोर्ट जिस तरह से बनाए हुए इस चैनल पे बनाए रखिए। इस पर जो है शिक्षा से संबंधित जितना भी हमारा एग्जाम होता है, वन डे एग्जाम, सबकी तैयारी कराई जाती है, ठीक है। इसके बाद जैसे ही हमारा ये वाला कंप्लीट हम लोग कर लेंगे यूपी टेट, तो हम लोग क्या करेंगे, यूपी पेट का भी इस पर Classes स्टार्ट हो जाएंगे यूपी पेट 2023 के लिए, ठीक, जिसका फॉर्म जो है जून जुलाई में आ जाएगा। चलिए, एक कोशिकीय जीव सूक्ष्म जीव हैं कौन से, जो एक कोशिकीय होते हैं वो कौन कौन से हैं बताइए। तो इसमें एक कोशिकीय हमारा क्या होता है, पैरामीशियम हमारा क्या होता है, एक कोशिकीय होता है, ठीक है। पैरामीशियम हमारा क्या होता है, एक कोशिकीय और सूक्ष्म जीव होता है। यह ऐसा तालाब या पोखर या जो तालाब और पोखरे में पाया जाता है जहाँ क्या कार्बनिक पदार्थों की मात्रा क्या होती है, अधिक होती है, ठीक। कार्बनिक पदार्थों की मात्रा क्या होती है, अधिक होती है। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर 125 बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा कीट मधुमक्खियों की भांति कॉलोनी बस्ती में एक साथ नहीं रहता बताइए। मतलब कॉलोनी बना करके एक साथ नहीं रहता, वो क्या है, ततैया है, बर्र है, चींटी है, दीमक है या मकड़ी है बताइए। ततैया, बर्र, चींटी, दीमक, मकड़ी, इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा 125 का बताइए। तो कीटों में जो मकड़ी जो होती है कॉलोनी बस्ती में एक साथ नहीं रहती है। बाकी सभी जो हमारे दीमक होते हैं, दीमक आप देखे होंगे लगते हुए तो एक ग्रुप में रहते हैं, ठीक, बस्ती एक कॉलोनी अपना बना लेती है। मकड़ी जो है क्या करती है, अकेले रहती है, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, राइट। चींटी भी ग्रुप में रहती है, चींटी को आप देखे हुए ग्रुप में ही रहती हैं, ठीक है। बाकी चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगला बताइए, क्या कह रहा है कि 126 कह रहा है कि हाथियों के झुंड के बारे में कौन सा कथन सही, कौन सा कथन सही है। पहला कह रहा है हाथियों के झुंड में केवल हथनियाँ रहती हैं और 14 से 15 वर्ष के बच्चे रहते हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। जो हाथियों का झुंड होता है उसमें क्या होते हैं, 14 से 15 वर्ष के बच्चे था केवल हथनियाँ रहती हैं, बिल्कुल उनका हेड होती हैं जो, ठीक है। जो नर, नर हाथी होते हैं वो चौदह पंद्रह वर्ष के हो जाते हैं तो चले जाते हैं, ठीक है। आगे चलिए देखिए अगला पॉइंट क्या करा है, नेक्स्ट पॉइंट हमारा जो है सेकंड पॉइंट सेकंड क्या करा, हाथियों के एक झुंड में किसी एक ही परिवार के सदस्य होते हैं, बिल्कुल गलत बात है। एक ही परिवार के सदस्य, झुंड के सबसे बुजुर्ग हथनी ही पूरे झुंड का नेता होती है, ये भी सही है। तो फर्स्ट भी सही था और हमारा थर्ड भी सही है, ठीक। एक झुंड में हथनियों और बच्चों की संख्या कितनी भी हो सकती है, क्या ये सही है या गलत है बताइए।
तो ये हमारा, ये भी हमारा गलत है, ठीक है, ये भी हमारा गलत है। तो इस तरह से हमारा सत्य क्या है, फर्स्ट और थर्ड हमारा क्या है, राइट आंसर। तो इस तरह से फर्स्ट और तीसरा से सी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे आइए, क्वेश्चन नंबर 127 बताइए। क्वेश्चन नंबर 127 क्या कह रहा है कि वायुमंडल, वायुमंडल में 90% भाग पर किन दो गैसों का विस्तार है, बताइए। जो 90% भाग है किन दो गैसों का विस्तार, 99% भाग पे किन दो गैस, तो इसमें कौन कौन सी गैसें हैं तो बताइए। एक तो हमारी कौन सी है, नाइट्रोजन है, ठीक है, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, ठीक, जिसकी मात्रा कितनी है, जिसकी मात्रा जो हमारी कितनी है बताइए, 78% है, ठीक है। और दूसरी कौन सी है, दूसरी हमारी कौन सी है, ऑक्सीजन, ठीक, कौन सी है, ऑक्सीजन, ठीक, ऑक्सीजन, जिसकी मात्रा कितनी है, लगभग 20.98, लगभग अप्रोक्सीमेट 21% लोग मानते हैं, ठीक है, 21% मान लेते हैं, ठीक। तो इन दोनों की मात्रा सबसे ज़्यादा है। तो इस तरह से राइट आंसर क्या आ जाएगा हमारा, सेकंड पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक। आ जाइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा, 128 बताइए। थोड़ा सा ब्लर है, एडजस्ट कर लीजिएगा, मुझे विजुअल है, ठीक है, थोड़ा सा मैं और बड़ा कर दे रहा हूँ। चलिए 128 बताइए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं। हल्दी पाउडर को क्या कहते हैं, मेटेलिक येलो, या फिर फ्रियॉन को क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ग्रीन हाउस गैस में कार्बन डाइऑक्साइड, कंटूर कृषि में भूमि अपरदन। तो 128 का राइट आंसर बताइए। 128 कंटूर कृषि में क्या होता है, भूमि का अपरदन से नहीं बल्कि भूमि क्या होती है, संरक्षण से संबंध। जो कंटूर खेती की जाती है इसमें क्या होता है, भूमि का अपरदन नहीं होता बल्कि भूमि का क्या होता है, संरक्षण होता है, ठीक है, संरक्षण होता है, ठीक। कंटूर खेती, green house gas carbon dioxide है, बिल्कुल सही है। फ्रियान जो क्लोरोफ्लोरो, हल्दी पाउडर को मेटेलिक येलो बोलते हैं, बिल्कुल। तो लेकिन हमसे पूछा कौन सुमेलित नहीं है, तो ये हमारा क्या सुमेलित नहीं है। तो इस तरह से हमारा डी पार्ट क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे जाइए, नेगेटिव का आंसर नेगेटिव। क्वेश्चन नंबर 129 बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? आग्नेय चट्टान का उदाहरण है 129 का। तो आग्नेय चट्टान का उदाहरण कौन सा है? बेसाल्ट आग्नेय शैल का क्या है उदाहरण है। जो बेसाल्ट हमारा होता है या क्या होता है, आग्नेय, आग्नेय शैल जो होती है उसका क्या होता है, उदाहरण होता है, ठीक है, याद रखिएगा इसको भी। जबकि जो चूना पत्थर क्या होता है, जो हमारा चूना पत्थर है ये हमारा क्या है, अवसादी है। किसका है? अवसादी, अवसादी चट्टान का, ठीक है, किसका है? अवसादी चट्टान का चूना पत्थर, ठीक है, चूना पत्थर किसका है? अवसादी चट्टान का है, ठीक। तथा स्लेट एवं ग्रेफाइट जो हमारे हैं ये दोनों जो हमारे क्या कायांतरित, स्लेट और कायांतरित। तो याद रखिएगा तीन तरह की हमारी चट्टानें होती हैं, एक अग्नेय होती है, एक अवसादी होती है, कायांतरित होती है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे, ठीक। तो इस तरह से हमारा ये पार्ट इसका राइट हो जाएगा। आइए चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 130 का, किस पुर्तगाली यात्री ने यूरोप से भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी?
तो कौन सा यात्री था जिसने क्या किया था? तो वो था हमारा कौन? वास्को डिगामा था। कौन था? वास्को डिगामा। कब खोज किया था? चौदह सौ अट्ठानवे में। ये भी याद रखेंगे कब? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में क्या किया था? भारत की खोज किया था। ठीक है, याद रहेगा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप एक सौ इकतीस बता दीजिए। देखिए क्या कर रहा है क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस क्या कर रहा है? क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस कह रहा है कि फिरन सुमेलित नहीं, कौन सुमेलित नहीं है? फिरन जम्मू कश्मीर में, पानो भाज भाजू पश्चिम बंगाल में, राहिदे हिमाचल प्रदेश में, फुलकारी ये हमारे कुछ चित्र वस्त्र हैं, वस्त्र का प्रकार है जो कहाँ पहने जाते हैं इनके बारे में बताना है। बताइए वन थर्टी वन का। तो जो पानी भाजू वस्त्र का प्रचलन है वो गोवा में है। जो पानी भाजू है इसका जो है पानी पानू भाजू का जो है कहाँ पे है? गोवा में। ठीक, कहाँ पे है? गोवा में। कहाँ है? गोवा में। ठीक है, पानो भाजू यही हमारा सुमेलित नहीं है। ठीक है, क्या है हमारा सुमेलित नहीं है, बाकी हमारे सभी क्या है सुमेलित हैं। ठीक, और जम्मू कश्मीर में रहीदो है, जम्मू कश्मीर में क्या है? रहीदो है। पंजाब में फुलकारी है। ठीक ठीक, याद रख इसमें पूछा कौन सा सुमेलित है नहीं है, तो सेकंड ही हमारा क्या आ जाएगा? राइट आ जाएगा। सेकंड हमारा यही नहीं है, बाकी और सभी क्या है? सुमेलित हैं। आगे आइए, कौन सा संविधान संशोधन के तहत जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर जिसको बोलते हैं को जो है संविधान में संशोधन हुआ था? तो ये सौवां या एक सौ एकवां, तो एक सौ एकवां संविधान संशोधन के तहत इसको क्या है एक सौ एकवां संविधान संशोधन का जीएसटी वस्तु एवं कर से क्या है संबंधित है, याद रहेगा नहीं। तो ये कब हुआ था, लागू कब हुआ था जीएसटी? एक जुलाई 2017 को। एक जुलाई 2017 से हमारा जीएसटी क्या हुआ, लागू हो गया। ठीक है, लागू हुआ। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 133। बताइए क्वेश्चन नंबर 133 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 133 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वायु प्रदूषक के कारण मनुष्य में तंत्रिका तंत्र संबंधित रोग पैदा होता है? सीसा, कैडमियम, पारा या सिलिका। 133 का। तो जो सीसा एक क्या है प्रदूषित क्या है, एक तरह का प्रदूषित क्या है वायु है। ठीक है, प्रदूषित है जो सीसा होता है, प्रदूषित वायु के कारण मनुष्य में तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग होता है। ठीक है, इसके इसके कारण जो शीशे के कारण का तंत्रिका तंत्र संबंधित क्या होता है रोग होता है। नर्वस सिस्टम को क्या करता है प्रभावित करता है। मोटर वाहनों तथा औद्योगिक संस्थानों से जो उत्सर्जित धुएं में शीशे की मात्रा क्या होती है अधिक होती है। ठीक है, शीशे की मात्रा जो हमारे धुएं होते हैं, जो हमारे फैक्ट्रियाँ होती हैं उनसे जो धुएं उड़ते हैं उसमें शीशे की मात्रा क्या होती है अधिक होती है। आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे एक सौ चौंतीस बताइए। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस देखिए क्या करा, ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? अम्लीय धुआं के लिए, प्रकाश रासायनिक धुआं के लिए, औद्योगिक धुआं के लिए या सर्फ सल्फर के लिए? बताइए। तो ब्राउन एयर का प्रयोग जो हम प्रकाश रासायनिक के लिए करते हैं, जो हमारे प्रकाश रासायनिक जो हमारे फोटो क्या बोलते हैं प्रकाश को, लाइट केमिकल स्मोक के लिए, धुआं को क्या बोलते हैं? स्मोक बोलते हैं, ठीक है। धुएं के लिए प्रयुक्त किया जाता है। वायुमंडल में जब यह बढ़ जाता है तो व्यक्तियों की आंख, नाक, कान और गले तथा जलन जैसी जो जलन संबंधी समस्याएं क्या होने लगती हैं, उत्पन्न हो जाती हैं, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 135 बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर 135 क्या करा कि यदि एक प्रदूषण वर्तमान गति से होता रहा तो अंततः क्या होगा? जल चक्र बंद हो जाएगा, वर्षा रुक जाएगी, जल पादपों के लिए ऑक्सीजन के अणु अप्राप्य हो जाएंगे, या फिर जल पादपों के लिए नाइट्रेट अप्राय अप्राप्य हो जाएगा। तो बताइए कौन सा 135 का? तो 135 का राइट आंसर आप बताइए क्या हो जाएगा। यदि जल का जो है प्रदूषण वर्तमान गति से होता रहा, जो कल जल में प्रदूषण हो रहा है, जो फैक्ट्रियों के पानी आ रहे हैं, जो नदियों के पानी गंदे किए जा रहे हैं, जो नाले जिनसे जोड़े जा रहे हैं, इस कारण जो हमारा जल प्रदूषण क्या तेजी से बढ़ रहा है, ठीक है। जल जो हमारे जल पादपों के लिए ऑक्सीजन के अणु क्या हो जाएंगे, अपर्याप्त हो जाएंगे तथा अधिकतर पौधे क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, ठीक। अधिकतर पौधे जल पादपों के लिए ऑक्सीजन के अणु क्या हो जाएंगे, अपर्याप्त हो जाएंगे। इस तरह से हमारा क्या हो जाएगा, ठीक सी पार्ट हमारा क्या होगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन बताएंगे आप 136। 136 क्या कर रहा है, यूरो जो हमारा यूरो मानकों को पूरा करने के लिए अति अल्प सल्फर डीजल में सल्फर की मात्रा क्या होनी चाहिए, बताइए 136 का। तो 136 का राइट आंसर बताएंगे। जो हमारे यूरो मानकों में पूरा करने के लिए जो अति अल्प सल्फर डीजल में सल्फर की मात्रा जो है जीरो पॉइंट कितनी होनी चाहिए, जीरो पॉइंट जीरो फाइव प्रतिशत से भी क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ये पार्ट बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 100। ये सभी हमारे क्या पर्यावरण से रिलेटेड हैं। हमारी मैथ की भी क्लास चल रही है, ईवीएस की भी चल रही है, Hindi की भी चल रही है। बीच में थोड़ा डिस्टर्बेंस चल रहा था लाइन की वजह से, तो अब तो लाइट आने लगी है, अब दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। किस राष्ट्रीय उद्यान से पूर्व में हेली राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता था? तो किस राष्ट्रीय उद्यान पहले हेली कहा जाता था? तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को अब वर्तमान में रामगंगा नेशनल पार्क क्या कहा गया, रामगंगा नेशनल पार्क कहा जाने लगा। कहाँ पे स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है, ठीक। कहाँ पे स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है, ठीक, याद रहेगा। आ जाइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 138। हाइड्रोपोनिक्स, हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है मिट्टी के बिना पौधे में से वृद्धि, पानी के बिना पौधे में वृद्धि, आवाज़ का पानी का, हाइड्रो का मतलब क्या होता है? पानी, हाइड्रो का मतलब क्या होता है? पानी, ठीक है। तो पानी की तकनीक का संरक्षण, तो 138 का राइट आंसर आप बताएंगे। जो हाइड्रोपोनिक्स होते हैं, मिट्टी के बिना पौधों की जो वृद्धि होती है उसे बोलते हैं हाइड्रोपोनिक्स, ठीक है। मिट्टी के बिना अर्थात तो हाइड्रो का मतलब पानी में जो पौधे उत्पन्न होते हैं उन्हें बोलते हैं, ठीक है, याद रहेगा ना। चलिए आ जाइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस बताइए। जो हमारे वन्य जीव क्या हो गया, वन्य सब वन्य प्राणी सप्ताह, वन्य प्राणी सप्ताह प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? एक सौ उनतालीस का बताइए जल्दी आप।
तो एक से सात अक्टूबर के बीच, एक से सात अक्टूबर के बीच हम लोग क्या बने वन्य प्राणी सप्ताह, ठीक है। आ जाइए एक क्वेश्चन नंबर 140 बताइए, फटाफट बताइए आप लोग। जो अधिपादप यानी कि एपी फाइट्स, एपीफाइट्स वैसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ पे क्या होते हैं, 140 बताइए, 140 का राइट आंसर, 140 का राइट आंसर क्या बताएंगे, एपीफाइट वैसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ पर पूरे वर्ष वर्षा होती है, ठीक है, मतलब सबसे ज़्यादा जहाँ वर्षा होती है, वर्षा पूरे वर्ष होती है, वहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। जैसे हमारे भारत में कहाँ कहाँ पे, जो हमारा पश्चिमी एरिया हो गया यहाँ पे वर्षा ज़्यादा होती है, और हमारा कहाँ पे मेघालय वाले में, मेघालय वाले एरिया में भी हमारे क्या बहुत ज़्यादा वर्ष, जो मानसीराम चेरापूंजी का स्थान है वहाँ पे ऐसे इस तरह के हमारे अधिपादप पाए जाते हैं, ठीक। आइए आगे चलते हैं। मैंग्रोव वनस्पतियाँ, जो हमारी मैंग्रोव वनस्पतियाँ का मुख्य घटक क्या है, 141 का, जो मैंग्रोव वनस्पतियाँ हैं उनका मुख्य घटक क्या है बताइए। मैंग्रोव वनस्पतियों का मुख्य घटक क्या है, राइजोफेरा। क्या है, राइजोफेरा। ये पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। राइजोफेरा हमारा क्या है, मैंग्रोव वनस्पतियों का क्या है, मुख्य घटक है। ये मैंग्रोव वन कहाँ पे पाए जाते हैं, तो हमारे कहाँ पे पाए जाते हैं, मैंग्रोव वन हमारे वेस्ट बंगाल, ठीक है, जिसको बोलते हैं पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल, ठीक है। यहाँ की जो सीएम कौन है, ममता दीदी हैं, ठीक है, ममता बनर्जी जी हैं, ठीक, ये भी याद रखिएगा। आ जाइए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 142 बताइए। क्वेश्चन नंबर 142 क्या कह रहा है कि किसी पारिस्थितिकीय तंत्र में ऊर्जा के प्रवाह के बारे में कौन सी श्रृंखला सही है बताइए। उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता, अपघटक, उपभोक्ता या उत्पादक, उत्पादक, उपभोक्ता या अपघटक बताइए। तो सबसे पहले क्या आता है, उत्पादक आता है, फिर कौन आता है, उत्पादक, ठीक है, उत्पादक, फिर क्या आता है, उपभोक्ता, जो उनको उपभोग करता है, फिर उसको क्या होता है, अपघटन, अपघटक, फिर वो सड़ गल के फिर पादप में कन्वर्ट होता है, फिर यही प्रक्रिया चलती रहती है, ठीक है, ये साइकिल हमारी चलती रहती थी। इस तरह से 142 का राइट आंसर क्या आ जाएगा बताइए आप लोग, तो हमारा सी पार्ट आ जाएगा, ठीक है, सी पार्ट हमारा क्या होगा, राइट। चलिए 143 बताइए, भारत में किस वर्ष पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ सतासी या उन्नीस सौ छियासी। तो उन्नीस सौ छियासी में हमारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम क्या हुआ था, पारित हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ छियासी में पर्यावरण। जबकि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वन यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, वन्य जीव, वन्य जीव संरक्षण, संरक्षण अधिनियम, अधिनियम, ठीक है, अधिनियम कब था, उन्नीस सौ बहत्तर का था, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक, याद रखेंगे कब, उन्नीस सौ बहत्तर। आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर चलते हैं, बताइए एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का बताइए, निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में से किन्हें रामसर का दर्जा है, चिल्का झील का, लोकटक झील का, सांभर झील का, बुलर झील का, बताइए।
बताइए 144 का। इसमें से हमारी कौन है? दी गई जो है, जो चिल्का झील हमारी कहाँ पे? उड़ीसा में पड़ती है, ठीक है, उड़ीसा में। और हमारी कौन है? सांभर झील कहाँ पड़ती है? तो राजस्थान में। कहाँ पे पड़ती है? राजस्थान में, ठीक। बुलर झील कहाँ है? बुलर झील हमारी जम्मू कश्मीर में। हमारी कौन सी है? बुलर झील है, ठीक है। लोकटक झील कहाँ पे हमारी है? लोकटक, लोकटक झील हमारी कहाँ? मणिपुर में है। ये सभी याद आपको होनी चाहिए, कौन सी कहाँ पे भी पूछता है, ठीक। तो इस तरह से ये सभी हमारी क्या है, जो सभी दी हुई हैं, ये सभी हमारी क्या है? आर्द्र भूमियाँ हैं, ठीक। आर्द्र भूमि के अंतर्गत आते हैं, ठीक, रामसर आर्द्र भूमि। चलिए आइए नेक्स्ट चलते हैं। विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? बताइए। विश्व जल संरक्षण दिवस 22 मार्च को, 22 अप्रैल को, 16 सितंबर को या 22 मई को? बताइए। राइट आंसर 145 का क्या हो जाएगा? तो 22 मार्च को हम लोग क्या मनाते हैं? जल संरक्षण दिवस को, ठीक है। 22 अप्रैल को क्या मनाते हैं? 22 अप्रैल को बताइए। 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस, ठीक है। 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस। 22 मई को, 22 मई को जैव विविधता दिवस और 16 सितंबर को ओजोन दिवस, ठीक। आइए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 146। वाष्पीकरण विषय पर बच्चों की विविध सोच का आकलन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न का एक नमूना होता है? जलचक्र के साथ 5 लाभ लिखिए। क्या होता है यदि जलचक्र होता ही नहीं? जलचक्र के क्रम के सोपानों की सूची बनाएं, जलचक्र का आरेख बनाएं और उसे नामित करें। बताइए 146 का। तो 146 का राइट आंसर क्या आ जाएगा बताइए। 146 का राइट आंसर आप बताइए फटाफट, बताइए क्या राइट होगा, बताओ भाई। 146 का राइट आंसर बताइए। तो सेकंड पार्ट क्या होता है यदि जल चक्र, क्या होता है यदि जल चक्र नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा, 147 बता दीजिए। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में चिड़ियाघर के भ्रमण का आयोजन करने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है बताइए। 147 का इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? विद्यार्थियों को सक्रिय अन-, अनुभव उपलब्ध क्या करना, अनुभव उपलब्ध कराना, ठीक है, अनुभव उपलब्ध कराना, ठीक। आ जाइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 148। सह सहयोगात्मक अधिगम में पुराने एवं अधिक दक्ष विद्यार्थी से छोटे एवं कम कुशल विद्यार्थियों की आकलन करते हैं, बताइए 148 का। तो इसका आ जाएगा कौन सा, उच्च उपलब्धि और स्वगरिमा, ठीक है। ये हमारे क्या है, जो ये क्वेश्चन हमारे हैं पेडोगॉजी से, 5 क्वेश्चन पेडोगॉजी के रहते हैं, ठीक है। बताइए पर्यावरण, अब बताइए पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक को निम्न में से किस बात का अधिक ध्यान देना चाहिए? सभी विद्यार्थियों को विद्यालय में समान अधिकार मिले, इस पर तो ध्यान देना ही चाहिए, ये भी सही है एक तरह से, ठीक है। आगे देखिए विद्यार्थियों को शिक्षा के अलावा और किसी और ध्यान नहीं देना चाहिए, ये तो गलत बात है, ठीक है, ये तो गलत बात है। विद्यार्थियों को अपने बाह्य व्यक्तित्व पर ध्यान नहीं देना चाहिए, ये भी गलत बात है, ठीक है। शिक्षक अपने बाह्य व्यक्तित्व पर ध्यान नहीं देना चाहिए, तो ये भी गलत है। इस तरह से हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट हमारा बिल्कुल राइट आ जाएगा, ठीक है। उनचास का, उनचास का क्या आ जाएगा, किन बातों पर अधिक ध्यान रखना चाहिए, इस वाली बात पे, थर्ड वाली पे, ठीक है। तो सी पार्ट हमारा क्या जाएगा, एक सौ उनचास का राइट हो जाएगा। चलिए लास्ट बताइए, आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बिंदु, निम्न में से कौन सी बिंदु जो है शैक्षिक भ्रमण के महत्व को स्पष्ट करता है? तो ये हमारा किसका राइट आंसर आ जाएगा, उपरोक्त में से सभी, ठीक। छात्रों के ज्ञानात्मक एवं भावात्मक योग्यताओं का विकास होता है, छात्रों के सहयोग की भावना तथा समूह के कार्य करने की सामाजिक गुणों का विकास होता है, छात्र वास्तविक अनुभव का क्या करते हैं, प्रत्यक्षीकरण द्वारा प्रत्ययों का क्या करते हैं, बोध, बोध करते हैं। तो इस तरह से टोटल थर्टी क्वेश्चन हम लोग किए हैं। आप लोग बताइए कितने क्वेश्चन सही हुए, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को क्या कर दिया करिए, शेयर कर दीजिए दिया करिए, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करिए, ठीक है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।